श्रीकाल नमस्ते, थैंक्यू एवरिवान, आप सभी ने मेरी पहली वीडियो देखी और आप सभी लोगों के इतने कमेंट्स आये हैं उसके बाद कि आप लोगों ने वर्चुली टाटा को हिला दिया है, जब मैंने ये वीडियो बनाई थी तो मैं उमीद नहीं कर रहा था कि ये एक्चुली इतनी बड़ी वीडियो कोई देखेगा और उसका क्या आसर होगा, पर शायद हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हो रहा है कि टाटा मैनेजमेंट हिल चुकी है, उनको पता लगा है कि आम इंसान की आवाज कितनी उंची जा सकती है, आज तक उन्होंने एक ही का पता देता हूं कि इनको बता देता हूं कि बेसीकली सिनारियो हुआ क्या था, सिनारियो यह हुआ था कि मैंने सफारी कार परचेज करी थी दादा मोटर्स लुधियाना से, 17th मार्च को मतलब बिलिवरी थी और 16th मार्च को मैंने उसका PDA चेक किया था और अडवांस पेमें उन्होंने मेरे वाला वहिकल ना देके मुझे जो राउंडबाओ 20 किलोमेटर के आसपास चला हुआ था उन्होंने मुझे एक वहिकल दे दिया 62 किलोमेटर चला हुआ जो पता लग गया कि उसकी चेसी नंबर डिफरेंट है मेरे पास उसका प्रूफ है जो मैं सारा चाहूं जो मैंने वह ले ली उसके बाद हुआ किया वह एक ट्रैजिक कार मेरी लाइफ की ऐसी कार जो कभी सड़क पे चलने को तयार नहीं थी कहीं रुख जाती थी वाइबरेट होती थी एवरी कांड़ प्रॉब्लम लाइट आ जाती थी उस पे कभी भी बंद हो जाती थी अपने जैनी गेम शुरू हुआ है एक हो सर्विस सेंटर वापस लेके जाऊ किया ले किअ वापस जाऊ दो सो किलोमेटर यह चलाएंगे पचास किलोमेटर में चलाओंगा कार वापस आईगी उन्हें उस सिनेरियों में मतलब मै नए मार्श में कार ली उसके बाद इनोंने कार में बदल दिये उसके सारे इसके कनेक्टर बदल दिये उसकी तारे बदल दी अभी जो पता लग रहा है वो कहते हमने ECM चेंज करके देख ली थी इट वजन गें इंट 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 सॉड़र्ड बेसिकली जो चीज होती है वहिकल रिकल में कि वहिकल जैसे अब प्रॉलम आरी य वोल्ज्वैगन के नइ कार में तो तो वहिकल कर रहे है और इसके चेंज कर रहे हैं और उसका शचाल थी ए? यह मेरा ऑन-recौर्ड रिकॉा ला था पहले पर रिकॉल यह चल रहा था कि जिसमे काड़ी डिसमेंटल कर दी जा दिया है और उन्होंने दुनिया का हर चीज करके देख ली थी और ये डिलर्शिप ने खुद नहीं करी थी सारी की सारा काम ताटाग मोटर कर रहा था क्योंकि ये कन्फूजन है कि चलो भी डिलर में आपके साथ बीडिलर में अच्छा करा माल लिया डिलर ने मेरे साथ फ्रॉड किया जो मेरे लिए कार बुक की थी वो मुझे नहीं दी उसने सेकंड की मुझे देनी थी वो नहीं दी कईयों का ये कोश्चन है कि सर जो सेकंड की है हमारी भी लेट आई है बिल्कुल सही लोगों की लेट आई है अप्रिल वाल के बाद मेरे केस में जो सेकंड की थी वो डे वन को ही डिलर्शिप को दे दी गई थी मेरी कार कमपनी ने टाटा मोटर ने मेरे डिलर को दी थी 16 फेब को और उन्होंने मेरे को रिटन में दिया है कि we had provided the dealer with both the keys on that very date dealer ने मुझे 17th March को ये 2nd key क्यों नहीं दी ये अभी तक question clear नहीं टाटा मोटर आंसर कर रहा है ना ही डिलर आंसर कर रहा है मतलब उन्होंने मुझे end तक आज तक चाबी नहीं दी तो चलो कहते हैं उन्होंने ये कार आती गई जाती गई they changed everything in it पड़ वो कार नहीं हो पाई ठी कहीं भी फिर उप जाती थी मतलब इन्होंने ये हाल हो गया था कि overall जब हमारा last July में आय थे तब ये हो गया था कि टोटल 1500 किलोमेटर कार चली थी जिसमें से मैंने 500-600 किलोमेटर चलाई थी और 800-900 किलोमेटर ये चला चुके थे आपको नहीं कार दे रहे हैं तो यहां भी कई लोगों को ये कंफ्यूजन रह गई कि मुझे शायद नहीं कार मेरी आई नहीं पर पुरानी मेरे पास है तो मैं ये क्लियर कर देता हूं मेरे को मेरे पास कोई कार नहीं है सफारी की इन्होंने जुलाई में 8 जुलाई या 7 जुलाई की बात है जब इन्होंने मेरे से कार वो ले ली थी वापस क्योंकि मैंने मेडिया बुलाना था और सब कुछ करना था जिसकी अगर आप प्लीज डिटेल्ड वीडियो देख पाएंगे तो आप बैटर समझ पाए क sleepy अगर अगरे दोंकि महौ्त मने खांगे गई दूसरे पड़ दूसरे पर इसु करेंगे दुबारा आप इन्होंने अंदर किया हूआ टा बेलाएं गरें के उसका हुआ जिसका मटे इविड़न्स मेर दिखा रहा हूं आपको है इन्होंने वह वहीकल वापस लिया पर यह a silent mode पे चले गए इन्होंने क्या किया बैंक प्रोशेस को जो इन्होंने को फिले करना था जो दो दिन का काम था एंहोंने कैंसलेशन में बढ़ी कर दिया और रिकला कर दिया और मिलेगे को कृते है इसर वो कैंसल हो रहा है दो हो रहा है भू menting होई, उसके बाद यह डिसाइड हुआ, कि, नहीं, हमें यह वहिकल पंदरा दिन में आ रहा है, दस दिन में आ रहा है, जब यह दो महीने निकल गए, और मुझे पता लग गया, यह कमपनी में कुछ गेम चल रहा है, इसको रीकॉल को लेके, तब मैंने पहली वीडियो बनाई थी, उसके बाद हुआ क्या, वो स्टोरी सारी मैंने उसमें डाल द पर आप लोगों ने देखा, पूरा देखा, कॉमेंट्स करें, शेयर करा, ट्विटर पे शेयर करा, और इस फाइट को उस लेवल तक ले गए, कि टाटा को फाइनली हीर करना पड़ा मेरी, वो लोग जो किसी की एमेल का जवाब नहीं देते हैं, यह मांशु जी हो गए, य डीलर पर छोड़ दिया था, और मैंने पिछली वीडियो में बता रखाया कि डीलर कैसे बदमाश है इनका, ताटा वाले भी कुई दूद के दूले नहीं है, यह जो कार थी, यह कार जो अब इन्होंने खुद ही मेरे को डॉकुमेंट्स दी है, उसमें यह बताया गया है कि यह जो सफारी थी, यह मेरे डीलर को हैंड़ोवर करी गई थी, इन्होंने 16 फैब को बिलिंग करी थी, और 22 फैब को मेरे डीलर के पास यह कोहर पहुँच गई थी, अब दो सिनेरियो से हैं, और यह उन्होंने पुताया कि 35 किलोमेटर पेडियाई चेक है इसका, मेरे डीलर मैंने जब purchase करी, मैंने 17th मार्च को इसको handover किया मेरे को जबकि Feb वाली cars Feb में ही बिग गई थी सारी ये वाली car dealer के पास क्यों वट की रही, 62 km क्यों चला क्योंकि ये car में manufacturing defect था तब ही अब dealer करता क्या उस car का एक चीज option थी कि यार तो मेरे जैसे कोई बक्रा ढूंडता मैं बक्रा मैंने गल्ती करी, मैं मान रहा हूँ, शुरू से मान रहा हूँ या तो मेरे जैसे किसी person को पकड़ाता या Tata ओनस लेके गाड़ी वापस लेता Tata ने इस case में क्या किया, उन्होंने dealer को मना कर दिया कि sir, हम ये car वापस नहीं ले सकते हैं कि हमारे में ऐसा कोई process नहीं है, जो चीज़े हैं इसको ठीक कर दो और dealer मतलब उन्होंने वो गाड़ी ठीक करवाई और in short end पे मुझे चिपका दी गुगा उनके मुदाबिक ये car ठीक हो गई थी, पर car में manufacturing defect इतने थे कि अभी ठीक ही नहीं होई तो इस case में एक चीज़ तो clear है, a lemon was produced in the factory और जब lemon factory में produce हुआ है Tata का, तो हम मैं बिल्कुल मानता हूँ कि dealer ने fraud किया मेरे को दूसरा दिखा के दूसरा चिपका आया, fire हो नहीं चाहिए, कोई doubt नहीं है उसमें, मैं आशुरू से मांग रहा हूँ मेरे को दूसरी चाबी नहीं दी, मेरे साथ तो fraud किया ना, मेरे जिंदगी के 6 महीने तो बरबाद किये ना पर Tata involved तो Tata है ना, car तो Tata की है ना, जितनी बार भी car पे वो नोने work किया, Tata ने work किया, through video conference work किया, Tata फेल हुई है इस चीज में, हम ये बार-बार सभी जाने Tata क्योंकि डिफेंड करते हैं हमें ये क्यों हर बार, अगर कोई भी चीज हम उनको improve करने की बात करते हैं, तो ये क्यों हो जाता कि नहीं या, Tata छोड़ दो, dealer पकड़ने, dealer की गलती है, तो Tata की seriously गलती है हम लोग हर बात पर make in India पे आ जाते हैं, कि या, made in India, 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 made in India कैसे हो गया वो चीज, उसमें क्या चीज, made in India, उसका इंजन जो है, Fiat का है, Fiat Italian Company है, उसका जो गेर बाॉक्स है, Hindोई का है, Hindोई Korean Company है, पैसा कहां जा रहा है, बहार ही जा रहा है, पैसा इंडिया में तो नहीं रह रहा, इन लोगों ने जो अपना कह रहे हैं कि चाइना का गाडिये मतलो, Tata was the first company, जिसने 2012 में चाइना से इंपोर्ट शुरू किया, अपनी automation parts के लिए, यह सारी कार की जो automatic cars होती है, क्योंकि यहां नहीं बनती, even Mahindra और बाकी companies देख लो न, वो भी Korea या Malaysia या Singapore से इंपोर्ट करती है, इन लोगों ने 2012 से इंपोर्ट कर रहे हैं, तो अगर हमारे हमें कहा जाता है कि यार हमारे हमें local for local या सब कुछ, तो हमारे borders में जो हो रहा है, उसका पहला पैसा जो हम दे रहे है, वो बेसिकली इन लोगों चाइना तक पहुंचा रहे हैं, इनके पास अपना है क्या, पूरी कार में बताओ है कि इस चीज में, पूरी कार उनका last date था, नए person ने आना था, Mark ने join करना था, Mark ने join नहीं किया, ये पहली ऐसी company है, और दोनो, में ची सोच लो, दोनो foreigners हैं, हम हर बार India की बात करते हैं, यार कि Tata है Indian है, Tata Indian है, मेरे को कोई बताओ तो सी, क्या है, Tata Steel मैं मानता हूँ, उसने country को rise करने हैं, बहुत किया, Tata Steel is there, पर यहां पे हम Steel थोड़ी ना खरीद रहे हैं, हम तो वहिकल खरीद रहे हैं ना सर इस चीज में, तो इसमें कहा है, कौन सा argument है कि यह Indian है, जो CEO जो resign किया ना, आप उनमें चेक कर लीजिए, Google पे चेक कर लीजिए, He is the highest paid CEO in auto industry, पैसा बाहर ही जा रहा है सर, पैसा कहा सिधा कार क्यों नहीं ले लेते, Fiat की सिधा कार क्यों नहीं ले लेते, Fiat का engine में इसमें लगाया है, तो हम सिधा उनकी ले लेते हैं, Steel तो वह भी इंडिया का ही लगा रहे है, हमारे emotion से खेला जा रहा ही है, यह vocal for local, इनके अंदर, if they don't solve this thing, हम इनको भी तो कटहरे में खड इसमें मेरी कार ले ली, मुझे नहीं कार नहीं भेजी, और मेरे को इतने टाइम परिशान किया, right from the day I purchased the vehicle, dealer ने fraud किया, Tata ने dealer के साथ किया, dealer ने मेरे साथ किया, फसा तो मैं न, सुनते तो यह लोग नहीं है, पर आप लोग की power के साथ क्या हुआ, कि यह लोग जुके, पह जो मेरे और dealer में थे, और second चीज थी, जो oral थी, मेरे और Tata में थी, क्योंकि Tata मोटर के वही सारे आ रखे थे, इन्होंने उसके time क्या किया, उसके बाद lawyers involved कर लिये, उसको draft को इतना बड़ा कर दिया, कि ensure करो, I had to ensure, कि मेरी videos जो है, Twitter जो है, यह सब delete करो, और ensure करो कि कोई उस में लगा रहा हुआ, यानि कि मुझे मेरी कार वापस लेने के लिए, नहीं कार जो उन्होंने देनी है, मुझे इनकी conditions यह accept करनी पड़ेंगी, मैंने कहा नहीं करूँगा, और उस agreement में कुस ऐसी चीजे भी हैं, जो मैं disclose करने के लिए तयार हूँ, और वो history में पहली बार हो मैं वो points share करता हूँ आपके साथ, आप लोगों को पता लगना चाहिए, कि क्या कुछ होने वाला था उसमें, एक history लिखे जाने वाली थी, पर इन लोगों ने मेरे पो उल्टा दबा दिया, कि नहीं सर आप ये करो कि तब आपको कार मिलेगी, भाई क्यूं, पैसा मेरा है, म मुझे लिखे, हे और झाघलर के पास वो पड़ा है, फिल रिखे हमारी आपको की व समय है, मैं वह सेमह में चाहिए, कि अपनले बोगों इन ख़ना पॉछ्डर के लिखे है, अब धीलर के पास वो पड़ा है। थीन-ट्रस नीन में चाहिए, तो पर दोर इसमें ते लिख कि यार, यह चीज는 तो आ बदमाशी कर रहे हो, यार, यह बदमाशी नहीं चलेगी, इन पे प्रस था, पूरा प्रस था, आप लोगों का प्रस पूरा था, मैं कहूं नहीं हुआ, यह हिल चुके थे, पट यह अपनी मूच हो गया, यह हो गया कि हम टाटा रीकॉल नहीं करती, वही कल सर, क्यों नहीं करती भई, अफिशली आपने कर लिया, अफिशली आपने किया हुआ है, जिसका मैं एविडेंस दे रहा हूं, आपको, पुरी फोटोग्राफ मैंने डाली है इसमें, कि ये चीज रीकॉल हो चुकिया, तो दो ना, अब क्या इशु क्या हो गया, इसको क्यों दिखाना है अपने मेरे को, उसके बाद हमारी 22nd को जो मैं धरने पे गया तो इनके, उससे पहले मैं इनको भोल दिया था कि I need management to get involved, and they were telling me, sir, Bombay की management involved है, तो हमारी meeting उस दिन पांच घंटे चली, उसमें पहले कहा गया, sir, गुडगाओं आके meeting कर लो, फिर कहा कि चंडी मीटिंग कर लेंगे, फिर मैंने कहा कि मिटिंग तो मेरे शाहर में होनी चाहिए, नहीं मिटिंग क्यों आपके शाहर में होंगी, और उस दिन मैंने सुबह इ गुडगाओं, यह email मैंने तब तक नहीं पड़ी थी, क्योंकि मैंने, क्योंकि इन्होंने 10-13 मेल भेजी सुबहे, और साधे द्रस हमारी meeting शुरू हो चुकी थी, तो finally decide, मैं अपने stand पे clear था, कि meeting लुधियाना में होगी, इन्होंने phone पे head है, जो Bombay के sales के, Mr. Vivek, उनसे बात रहे कि गलती हुई है, तो पब्लिक को पता होना चाहिए, क्या गलती हुई है, पर मैल उधियाना आया, दो दिन बाद इन्होंने कह दिया, कि Sir, Mr. Vivek has pulled out of the meeting, वो नहीं आ सकते हैं, तो only the zonal head, जो रितेश जी है, वो आएंगे और हम चंडिगरवाने आएंगे, मैंने उनको को email कर दिया, कि Sir, एक promise किया गया है, management फिर भाग रही है, management भाग की रही है, क्योंकि CEO नहीं है, company spineless तो ही है, headless भी है completely, और ये पिछले 10 साल में, एक decade में, तीसरी बार हो चुका है, कि Tata Motors का कोई CEO नहीं है, इतनी politics है इसके अंदर, हम लोग आम बंदा इसके अंदर घुसत उन्होंने एक proxy को भेज दी, Bombay से, I don't know the name, मैंने इस email में तीन बार पूछ चुका हूँ कि, person का नाम बता दो, मुझे याद नहीं है, WhatsApp कर चुका हूँ, दे नहीं है, उसका नाम, so anyhow, ये चंडिगर टीम थी, ये Deepak जी थे, Himanshu जी थे, और ये खरे जी थे, उस meeting में मैं पाक हो गया था, मैंने इमको, खरे जी को खरी-खरी सुनाई, हमारी बात इस तरह पहुंच चुकी थी, I said कि आपने उठना है, उठके चले जाओ इस meeting से, पर आपको सुननी पड़ेगी, क्योंकि आपने मेरे जिंदीगी के छे महीने बरबाद करे हैं, क्याते हम आगई मैं आप आई नहीं हो, आप किसी के सुनते नहीं हो, आप तो, पॉलिटीशन वाल एक्ट कर रहे हो कि सर, हमारे पास गुडगाओं आजाओ, मैंने का आप यहां बैठे हो क्योंकि यह लोगों है, लोगों ने यहां बिठाया आपको, और आज आप आप आंसर क्यों दोगे का मेरे क्या देखोगे, कहते सर, हम इसको क्लोज करते है, मतलब आप समझ सकते हो कैसे क्लोज करते हैं, मैं धाप टीके क्लोज करते हैं, कुई प्रॉलम नहीं है, बट मेरी एक कंडिशन है कि वीडियो स्मूड पूल डाउन नहीं होगी, पहली कंडिशन, सारा जो भी इस मी नहीं ने काम नहीं किया, मैंने का मेरी ITR रिटर्न आप देख लो, मेरे को जो स्ट्रेस दी है इतनी की सफारी नहीं होगी जितना आप मेरे को स्ट्रेस दे चुके हो, मैंने का वो छोड़ो, पर ये जो भी हमारी सेटलमेंट होगी ना, that will go to public, उन्होंने साफ मना कर दिया, उ रख लो, कब तक रख बैठोंगे, legally तो आपने मेरे को दे नहीं है, कोई problem नहीं है, और सभी लोग मुझ से पूछ रहे हैं कि मैं legal क्यों नहीं जा रहा हूँ, परी मैं legal इसलिए नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि मैं legal जाओं, आज तक सभी ने ये प्राइब नहीं कर रहे हैं इन्होंने केस कर दिया उस पर हुआ क्या है दो साल हो चुकिया सर एंड पर यह है कि सेटलमेंट टेबल पर आओ कर लो अगर मैं भी केस करता हूं ना सर कैसे ऐसे चलेगा केस में यही होगा कि end of it भी चलो आओ सेटलमेंट कर लेते हैं तो लोगों पैसे को लेने के लिए मैं जुकूं कभी नहीं जुकूंगा अगर कोई फैसला होगा तो वो पब्लिक में जाएगा वीडियो नहीं डिलीटूंगी लोगों को पता लगना चलिए कि पहली बार लोगी कठे हूँ है लोगों ने स्टैंड लिया है तो टाटा जुकिया अगर पहली बार मेरे शहर में आ सकती है न तो आम पंदे ने उसको जुका दिया है पर अभी भी थोड़ा से उन में है अभी भी नहीं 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 इनको असेप्ट करना पड़ेगा गलती हुए पब्लिक प्लाटफॉर्म पे अच्छा जो अब मेरी अगली चीज है जो मैंने बाहर से आते हैं पर अब अगली चीज़ यह टाटा हमसे दिमाग से खेलता कैसे है आप मरूती आपके दिमाग में आ रही होगी मरूती 800 है 800 जब बंद करी गई तो ओल्टो 800 बेसिकली कुछ इंप्रूमेंट के इतना टाइम हो गया तो इंप्रूब करके लो ओल्टो भी ज चार पांच की स्विट चलि आ रही है है अज तक चल रही है है अपने कभी बंद हुआ मतलब झुटा था लो आई टैन उठारव आज चल रही है अब इनका उठा लेते हैं इनका इनका चिथा लेते हैं आप कह रहını की और टाटा की का बोट अड़ें हैं सारे टाटा लबर क 2016 में आई है, 2016 से पहले कोई भी कार आज मार्केट में टाटा की नहीं है, टाटा की इतने वहीकल्ज आए हैं जिसके मैं पूरी की पूरी डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दूँगा, इनके इस्टेट आई, सियारा आई, सुमू आई, इंडिका आई, स्पैकियो आई, इंडि कार है, उसके बाद नैनो आई, मांजा, मांजा था ही कि डिजायर को कंपेडिशन देगी, सारी कार आई, वेंचर आई, आरी आई, जैस्ट आई, जैस्ट के टाइम तो कितना पता ही होगा, इन्होंने का था कि इतना चेंज कर दिया, पूरी लिटेश टेकनोलोजी लिया है यह सारी कार हैं, जो आपको बता रहा हूँना, सारी बंद हो चुकी है, पता है, सारी कार बंद हो चुकी है, और जिन जिनोंने यह कार ली थी, और यह कार चली कितना टाइम है, मार्केट में, छे साल, साथ साल, आठ साल, जिन जिन ने यह कार ली ना, एंड पे वो, क्योंक है इनकी, अगर मरुत्यी ने कभी कार बंद क्यों नी की, क्योंकि वह servis देते हैं, हंदोई ने नी बंद करी, क्योंकि वह service देते हैं, ноз eens रेएर केस ने वह सी हुती, जो बंद होती है इनकी ये सारी cars इस ले बंद होंए, क्योंकि ये बदनाम हुए हो और टा आटा खरीदी विष्टा से लेके हर कार खरीदी उन्होंने कुछ सोच के अपनी जिंदगी का पैसा लगाया होगा कि कल हम इतने साल चलाएंगे उसके बाद रिसेल होगी पर जब तक कार चलाते हैं उनको तीन साल चार साल बाप प्रॉलम्स आती है और तब तक यह कार बंद कर देत है क्योंकि पिछली हिस्ट्री इतनी बुरी हो चुकी होती है वहीकल की सर्विस तो यह देते नहीं है और इनकी वहीकल की इशू यह है कि यह लोहा ही बेचते हैं टेकनोलोजी तो बेचते नहीं है इन्होंने तो यह तक ट्राई कर रहा है कि जो बैल्ट्स होती है ना जो न कभी local फोर local पे डाल देते हैं, कभी अब जैसे harrier आई तो harrier को क्या करते हैं, कभी कोई car is safety rating पे, कि five star rating है, four star rating है, मानता हूं चाहिए, पर अब तो market में तीम चार श्टार वाली तो इतनी गाड़ी आ चुकी है, अब तो हमेरी liability भी चाहिए, एक बंदे ने मतलब मेरे को बंदे ने चलानी भी तो है, खड़ी रखने के लिए लिए है, safety चाहिए, पर गाड़ी चलने वाली भी चाहिए, हर एक मेन की strategy है, अब यह जो Tiago आई है, 2016 में आई है, मैं active गाड़ी यह बोल रहा हूं उनकी, 2016 वाली सबसे पुरानी गाड़ी है Tiago, उसके बाद Eltros 2020 वाली Tigor आई है 2017 में, Nexon आई है 2017 में, Harrier आई है 2019 में, ठीक है, और Safari इन्होंने पुरानी देखी मुन्नी की अब तक तो लोगों के दिबाग से निकल गी, इसको Gravitas नाम से लेकाना था, इस मुन्नी को Safari के नाम से ले आते हैं, या जहां इतना है हमारे सारे पाप धुल गए, पर जिसने Tiago 2016 ली है, वो आजकी रिएट में तो रो रहा है, होगा क्या, जब ये कार 2022 में, अगर इनका ये ब्लड लाइन है, अगर यही किया है इनोने, जो ये करते आ रहे हैं, ऐसा ही किया, तो ये कार तो बंद होएगी, ये मुन्नी भी बदनाम होगी क्यों जो हाल है इनका लोगों के पैसे का क्या होगा, हमारी emotions के साथ खेल रहेंगी, फोर स्टार मेड इन इडिया, और मैंने बता दिया मेड इन इडिया क्या है इसमें, कौन सा मेड इन इडिया, स्टील है न, मेरेको लोहा वैसे खरीद दूँगा मैं, मैंने technology चाहिए, reliability चाहिए, mental stress नहीं मेरे कोच ही है, यह हर बंदे के साथ हो रहा है, जो भी कार लेने जाए, पहले यह history देख ली, यह Wikipedia पे है, Tata Motors की Wikipedia पे आप निकाल सकते हैं यह चीज, Tata की नहीं, Tata Motors Wikipedia, उस पे आपको सारा यह चीज निकल जाएगी, एक एक चीज, कि यह सबसे पुरानी कार कॉंसी है, Tiago है न, 2016 क्या हम मार्केट में कोई अगर ब्रैंड ले रहे हैं, पुराना ब्रैंड लेंगे न, पुराना ब्रैंड की कोई हिस्ट्री नो ने छोड़ी, कि बदनामी तो अपने यह हर बार चांट देते है, Tiago भी बंद कर देंगे, क्या रह जाएगा, अब Nexon के कितने मोडल यह प्रॉलम्स आ रही है, Nexon के EV में इतनी प्रॉलम्स हैं, कि आप Google खोलोगे, आप Team BHP खोलो, कल भी इतनी बड़ी न्यूस थी, आप गगन चौधरी जी है, योट्यूबर हैं, उन्होंने, जो मैंने एक वीडियो में मैंने भी बोला हुआ है, यारी R&D हम पर कर रहे हैं, उ गरंटी के साथ बोल सकता हूँ, अगर यही लए रही ना, यह मेरे पर केश ठोग देंगे, तो मैं गरंटी रिमूव कर देता हूँ, मैं यह कहता हूँ कि एक बड़ी चीज, जब भी कोई इनके अगेंस्ट बोलता है, जैसे योट्यूबर कोई भी अगेंस्ट बोलता है, क इनको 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 बुलाते हैं, इनको गाड़ी मी देटे टेस्ट ड्राइव के लिए, गगन चौधरी जी ने भी सफारी की टेस्ट ड्राइव जमने इनका रिव्यू पड़ा था, उसमें उने सहाव बोल रह थे तो, यह हां आपको पर्मोट कर देते हैं, सच तो यह है ना, सच तो यह है जो आपके पास कोई भी 2016 से पुरानी कार नहीं है आज की डेट में, क्यूं नहीं है, 1990 से आपकी कारें चलती है, कोई भी कार साथ साल से उपर क्यों नहीं चलती है, आरिया निकाली, आरिया 16-16 लाग की लोगों ने ली, ठीक है, एंड पे जो आरिया नहीं ने बंद करती, जिसने 16 लाख रपे लगाया, उसको 50 यार मिल रहे हैं, तो वो बंदा क्या करता है, विचारा सर्वी सेंटर वापस जाता है, टाटा वालों के बाद सेल्स पर जाता है, टाटा वाले वो गारी वापस ले लेते हैं, यार देड़ लाख में हम तो आटा की गारी दूजरी लेगा, धके से टाटाई वाले को टाटा की छोटी कार चिपका दी जाती है, यार अब ये ले जातो, तो विचारा कहता है, यार बजार में लेने से अच्छा 90,000 अब गारी अच्छी होगी, होगा क्या, यही होगा, गारी आएगी वापस बंद जाएगे उस देनी और आज की डेट में अगर दो साल पत बेचने जाएगा लाखर पैनि उसको कोई मिलेगा तो कैसा पैसा है यह टाटा फ्रॉड नहीं कर रहा तो क्या कर रहा है मेरे को आप खुद बता दो इसंट इंट अ फ्रॉड हम फिर भी मेड इन इंडिया मेड इन इ कुनाई है तो मेरे को पता लग गया कि यह लोग कस्टोमर सेंट्रिक है ही नहीं इसी लिए इनके गाड़ी यह बंद होती है शुरू से इनके पास सॉलूशन नहीं होते आर एंड हम पे होती है इसी लिए तो यह फाइट डिलर की बिल्कुल है मेरी पर टाटा के गिंश्ट इस ओपन फाइट है क्योंकि मैं फेक्ट्स पे बात करता हूं मेरे साथ हुआ मैंने देखा और हर लोग जो सपोर्ट कर रहे है उनको उन्होंने देखा हुआ है और इनके प्यार वाले जो गाईज है कर दे बीच में आके गालिया लिख लो यार कोई प्रॉल्लम नहीं है ड इनका इंजर पूरा अंदर बना रहे है वह भी मेड इन इंडिया बोलूंगा है पूरा मनिफ्सेट्र उनका इंजर यहां बनाना आपका इंजरतरत ही cup की बाहरई से हा Sveringen किया है रेवी मेड नीडिया फिर भी मेड नीडिया और कब तक चले उगे इनके हाल क्या है पहले उनको क्या किया गया, उनको सात महीने पहली पुरानी गाड़ी पुरानी चिपका दी गई, ऐसे चिराग खना का केस है दिली में, एक अपने हनी जी का केस है, जिसमें वो हनी अयू जी है, उन्होंने मतलब टैस्ट ड्राइड ली हैरियर की, जो प्रॉलम्स मेरे को एक पे एक्षन नहीं लिया है, तो क्या करेंगे ये डिलर्शिप पे एक्षन लेंगे, मेरा केस इन डाउट क्लियर है, इसमें ये चीज़ा है, सर बाप भी चोड है, क्योंकि ये एक लैमन था जो पकड़ा दिया गया, बेटा कहता कि बाप ने जहां चोरी कर ली, मैंने भी कर अब तक की अपडेट तो ये ही थी, शायद मैं बहुत पॉइंट्स मिस भी कर गया हूँगा, पर अलड़ी वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, तो थेंक्यू यार, थेंक्यू अवरी वाइज इन वान, क्योंकि आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया है, इतना सपोर्ट क वहाँ सिर्फ फेस था, जिसको इतना गट्स मिल गए कि इनको बैठा के मैं ये कैसा कूं, कि उठना उठ जाओ, वरना सुननी पड़े कि जो आप लोग आज तक करते आ रहे हो, ये आप लोगों के क्यारण हुआ है, मुझे मेरे पैसो की टेंशन नहीं है, वो अठकें अठ के रहे, पर मैं के ओट केस नहीं करूँगा, क्योंकि अगर कोट केस करूँगा, तो जैसे मैंने बताया, तो ये, अब मैटर सब्जूडिस है, मैं लोगों में नहीं बोल सकता, ना ही मैं इन पे ये शोशल मीडिया में प्रेशर डाल सकता हूँ, इसलिए, ये मेरे पर मैं फिलहाल कोई केस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैं इन पैसे को, इनके पास पड़ा, आ जाएगा, सब कुछ है, इनको मैंने एक्सपोज करना है, और यही चीज मैं करूँगा, और विद फेक्ट करूँगा, प्लीज, किसी को अपने पर्सनल वहिकल के लिए नमत लेके जाएं, मेरी जो भी चीज है, वो on basis of facts है, मैं भी टाटा लवर था, तभी मैंने ली, मुझे हैरियर की लुफ पसंद आए, इसलिए मैंने ली, और इनकी marketing strategy मैंने आपको बता दिया, marketing strategy क्या है, कभी, अच्छा है, हैरियर और सफारी को इन्होंने फाइव स्टार पे प्रमो हैरियर के किसी मनिश्टर के, और आप ही PR ने डाल दिया, कि sir देखो, वहाँ पे भी हमारी हरियर बिगगई, हरियर बिगई, कि government हमारी हरियर ले दिया, भई ये सारे stunts है, stunts से बचो, हमें practical cars चाहिए, जो सड़कों पे चलें, हमें tension ना दें, हमें steel चाहिए, तो हमारे steel हम कि ये शेर करना चाहता है, तो प्लीज कर सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो मैं creative comments के अंदर डाल रहा हूँ, और अगर कोई भी person, टाता की car consider कर रहा है, तो प्लीज उस तक ये वीडियो शेर कर दें, ताकि उनको भी reality पता लग जाए, decision उनका है, सब कुछ उनका है, पर हमारा पहुंचे और जो facts से हैं, decision उन्होंने आप लेना है, thank you.